नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel R B S C with H S M में। राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर के द्वारा मुख्य परीक्षा 2020 में भाग लेने वाले स्वयं पाठी परीक्षार्थियों के प्रायोगिक प्रशिक्षण संबंधी ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। अतः जिन विद्यार्थियों ने अपने आवेदन पत्र में प्रायोगिक विषयों का प्रायोगिक विषयों के लिए आवेदन किया है, उन विद्यार्थियों का प्रायोगिक प्रशिक्षण प्रारंभ होने जा रहा है। इस संदर्भ में इस वीडियो में हम विस्तार पूर्वक चर्चा करने वाले हैं तथा यह जानने का प्रयास करेंगे कि हमें प्रशिक्षण केंद्रों के लिए आवेदन किस प्रकार करना है तथा हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी होगी। तो प्रारंभ करते हैं आज का यह वीडियो। विश्वविद्यालय से संबद्ध सभी सातों जिलों के स्नातक, कला, विज्ञान, पास कोर्स एवं एडिशनल एवं स्नातकोत्तर भूगोल परीक्षा 2020 के लिए जिन स्वयंपाठी परीक्षार्थियों ने प्रायोगिक प्रायोगिक विषयों का चयन किया है, उन्हें सूचित किया जाता है कि प्रत्येक छात्र को चयनित प्रायोगिक विषय में प्रशिक्षण लेना अनिवार्य है। प्रशिक्षण नहीं लेने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षा 2020 की प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है कि प्रत्येक छात्र को चयनित विषय में प्रशिक्षण लेना अनिवार्य है अगर उन्होंने प्रायोगिक विषय का चयन किया है। प्रशिक्षण नहीं लेने की स्थिति में जो प्रायोगिक परीक्षा होगी, मुख्य परीक्षा 2020, उसमें उन्हें सम्मिलित नहीं किया जाएगा। प्रायोगिक प्रशिक्षण हेतु निर्धारित महाविद्यालय का चयन एवं परीक्षा शुल्क ऑनलाइन वेबसाइट www.univraj.org द्वारा रजिस्ट्रेशन फॉर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए लिंक पर दिनांक उनतीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस से सोलह बारह दो हज़ार उन्नीस तक होगा। तो उनतीस तारीख से रजिस्ट्रेशन फॉर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का जो लिंक है वो सक्रिय हो चुका है और वेबसाइट का नाम है W W W dot uni V R A J dot O R G. इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उपलब्ध करा दिया गया है। अतः आप इस लिंक के द्वारा वेबसाइट पर पहुंचकर अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। सर्वप्रथम परीक्षार्थियों को उक्त वेबसाइट के लिंक पर पूर्व में ऑनलाइन भरे गए परीक्षा फॉर्म का फॉर्म नंबर अंकित करना है। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, वेबसाइट पर पहुंचकर वेबसाइट की जो लिंक है रजिस्ट्रेशन फॉर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में जाकर ऑनलाइन भरे गए जो आपने पहले फॉर्म भरा था उसका फॉर्म नंबर आपको अंकित करना है। तत्पश्चात परीक्षार्थियों का प्रायोगिक विषय एवं निर्धारित परीक्षा शुल्क सहित विवरण अपलोड होगा। उसके बाद में जो फॉर्म है वो निकल कर आएगा प्रायोगिक विषयों के लिए और जो भी शुल्क होगा वो साथ में ही अपलोड हो जाएगा। इसके पश्चात निर्धारित प्रशिक्षण केंद्रों, महाविद्यालयों अथवा विभाग में से अपने नज़दीकी महाविद्यालय जहां पर उनके विषय उपलब्ध हों का चयन अंकित करना है। ऑनलाइन शुल्क जमा कराने के पश्चात प्रशिक्षण फॉर्म का प्रिंट लेकर चयनित महाविद्यालय में जमा कराना करवाना होगा, अन्यथा प्रशिक्षण में सम्मिलित नहीं हो सकेंगे। प्रायोगिक प्रशिक्षण 15 जनवरी 2020 तक पूर्ण करना होगा। प्रशिक्षण की निश्चित तिथि हेतु संबंधित महाविद्यालय अथवा विभाग जहां पर प्रशिक्षण शुल्क की हार्ड कॉपी जमा कराई करवाई है से संपर्क करें। प्रशिक्षण शुल्क ऑनलाइन ही जमा होगा, अन्य किसी माध्यम से जमा शुल्क मान्य नहीं होगा। नोट: प्रशिक्षण संबंधी निर्देश, प्रशिक्षण केंद्रों की सूची एवं प्रशिक्षण शुल्क संबंधी सूचना विश्वविद्यालय वेबसाइट www.uniraj.ac.in पर उपलब्ध है। तो अब हम प्रशिक्षण संबंधी जो निर्देश दिए गए हैं और प्रशिक्षण केंद्रों की जो सूची है और प्रशिक्षण शुल्क संबंधी जो सूचना है उसके बारे में भी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो यहाँ है स्वयंपाठी परीक्षा 2020 के परीक्षार्थियों अथवा महाविद्यालयों हेतु प्रायोगिक विषयों के प्रशिक्षण संबंधी दिशा निर्देश। विश्वविद्यालय से संबद्ध स्नातक कला अथवा विज्ञान एडिशनल एवं स्नातकोत्तर भूगोल परीक्षा 2020 के लिए जिन स्वयंपाठी परीक्षार्थियों ने प्रायोगिक विषय का चयन किया है उन्हें सूचित किया जाता है कि प्रत्येक छात्र को चयनित प्रायोगिक विषय में प्रशिक्षण लेना अनिवार्य है। प्रशिक्षण नहीं लेने वाले छात्रों को परीक्षा 2020 की प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, झुंझुनू, सीकर, दौसा एवं जयपुर जिले के सभी स्वयंपाठी परीक्षार्थियों के प्रायोगिक प्रशिक्षण 2020 हेतु निम्नलिखित महाविद्यालयों को प्रशिक्षण केंद्र निर्धारित किया गया है।
तो यहाँ है स्नातक जो परीक्षार्थी हैं उन्हें प्रशिक्षण केंद्रों की सूची इस प्रकार लिखी गई है। यहाँ कॉलेज कोड है तीन सौ छप्पन, नेम दिया गया है government girl girl college Chomu जयपुर only for girls के लिए है। डिस्ट्रिक्ट ये जयपुर ज़िले के लिए है और under graduate arts practical subject और under graduate science practical subject. तो इन कॉलेजों की जो लिस्ट है वो यहाँ दे रखी है। तो आपकी जो नज़दीकी क्षेत्र में जो कॉलेज पड़ता है वहाँ आपको आवेदन करना होगा और जो प्रशिक्षण है वो लेना होगा। बिना प्रशिक्षण के आप जो मुख्य परीक्षा होगी प्रायोगिक उसमें सम्मिलित नहीं हो सकेंगे। तो यहाँ पर विषय दिया गया है, इन विषयों का विशेष ध्यान रखें कि कौन से विषय में आपने आवेदन किया है और प्रशिक्षण लेना है। इसी तरह से यहाँ पर कानोरिया महाविद्यालय है, श्री भवानी निकेतन महिला महाविद्यालय है, महाराजा कॉलेज है और यहाँ सब्जेक्ट दे रखे हैं। राजस्थान कॉलेज जयपुर का नाम है, L B S college, S S Jain college और बाबा भगवान दास गवर्नमेंट कॉलेज। इसी तरह से दौसा जो ज़िला है उसके लिए भी है। तो यहाँ अलग अलग जो कॉलेज हैं उनके नाम दिए गए हैं और उनसे संबंधित जो भी सब्जेक्ट हैं जहाँ प्रैक्टिकल हो सकता है उनके यहाँ नाम दिए गए हैं। तो आप इनको पढ़कर आवेदन कर सकते हैं। स्नातकोत्तर भूगोल विषय हेतु कॉलेज दिए गए हैं, छः कॉलेजों के जो नाम है वो इस लिस्ट में दिए गए हैं। तो इनमें से आपका कोई से भी कॉलेज में प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। प्रायोगिक प्रशिक्षण हेतु परीक्षार्थियों को अपनी सुविधा अनुसार संबंधित महाविद्यालयों अथवा विभागों में से किसी एक में जहां पर उनके विषय उपलब्ध हो, खास देने वाली बात है कि वहां आपका विषय उपलब्ध होना चाहिए। जानकारी प्राप्त कर निर्धारित प्रशिक्षण शुल्क website W W dot uni V R A J dot O R G पर रजिस्ट्रेशन फॉर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिंक के माध्यम से दिनांक उनतीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस से सोलह बारह दो हज़ार उन्नीस तक ऑनलाइन जमा कराना होगा तथा संबंधित महाविद्यालय विभाग में प्रशिक्षण शुल्क की हार्ड कॉपी प्रस्तुत कर पंजीकरण करवाना अनिवार्य होगा, अन्यथा प्रशिक्षण में सम्मिलित नहीं हो सकेंगे। बकाया प्रश्न पत्र ड्यू पेपर इफ़ एनी का प्रायोगिक प्रशिक्षण से प्रशिक्षण भी संबंधित महाविद्यालय में ही आयोजित होगा। प्रशिक्षण शिविर उसी महाविद्यालय में आयोजित होंगे जहां पर प्रशिक्षण शुल्क की हार्ड कॉपी प्रस्तुत कर पंजीकरण करवाया है।
संबंधित महाविद्यालय विभाग स्वयंपाठी परीक्षार्थियों के प्रायोगिक विषयों के प्रशिक्षण शिविर शिविर की बैच अथवा तिथियाँ निर्धारित कर छात्रों को अपने स्तर पर सूचित करने का श्रम श्रम करें। तो जो कठिनाइयाँ सूचित करने का जो श्रम है वो करें। प्रायोगिक प्रशिक्षण दिनांक 15 जनवरी 2020 तक पूर्ण करना अनिवार्य होगा। प्रशिक्षण शुल्क। प्रायोगिक विषयों में प्रशिक्षण लेने वाले स्नातक विज्ञान संकाय के परीक्षार्थियों द्वारा प्रति विषय पंद्रह सौ रुपये, कला सहायक परीक्षार्थी प्रति विषय एक हज़ार रुपये और स्नातकोत्तर भूगोल विषय के लिए दो हज़ार रुपये प्रशिक्षण शुल्क ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से जमा करवाना होगा। तो जो प्रशिक्षण शुल्क है वो क्या है? स्नातक जो विज्ञान संकाय से संबंधित विद्यार्थियों के लिए प्रति विषय पंद्रह सौ रुपये, कला संकाय के लिए प्रति विषय एक हज़ार रुपये और स्नातकोत्तर जो भूगोल विषय है उसके लिए प्रति विषय दो हज़ार रुपये निर्धारित किए गए हैं। प्रशिक्षण शुल्क सावधानी पूर्वक सोच समझकर जमा करवाएँ, अन्यथा प्रशिक्षण नहीं लेने अथवा प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं होने जैसी स्थिति में प्रशिक्षण शुल्क जमा कराने के पश्चात किसी भी परिस्थिति में शुल्क वापस नहीं होगा। परीक्षार्थी विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित ऑनलाइन जमा प्रशिक्षण शुल्क के अतिरिक्त अन्य किसी भी प्रकार का शुल्क महाविद्यालयों को किसी भी स्थिति में नहीं दे। तो केवल ये शुल्क ही जमा है जो राजस्थान विश्वविद्यालय द्वारा लिया जाएगा। महाविद्यालयों के द्वारा किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लिया जाएगा। और विद्यार्थियों को कहा गया है कि वे किसी भी परिस्थिति में अन्य को जो शुल्क है वो ना दें। शुल्क जमा करवाने के पश्चात प्रशिक्षण फॉर्म का प्रिंट लेकर चयनित महाविद्यालय में जमा करवाना होगा, अन्यथा प्रशिक्षण में सम्मिलित नहीं हो सकेंगे। चयनित महाविद्यालय जहां पर हार्ड कॉपी जमा करवानी है उसी महाविद्यालय में प्रायोगिक प्रशिक्षण दिनांक 15 जनवरी 2020 तक पूर्ण करना होगा। प्रशिक्षण प्रारंभ होने की निश्चित तिथि हेतु परीक्षार्थी संबंधित महाविद्यालय अथवा विभाग से संपर्क करें। संबंधित प्रशिक्षण केंद्रों को यह भी निर्देशित किया जाता है। प्रशिक्षण पूर्ण होने के उपरांत प्रशिक्षण प्रमाण पत्र महाविद्यालयों को उनके पोर्टल से ऑनलाइन डाउनलोड कर प्राचार्य के हस्ताक्षर एवं सील सहित परीक्षार्थियों को देना होगा। यह प्रमाण पत्र प्रायोगिक विषयों की परीक्षा के लिए निर्धारित परीक्षा केंद्र पर परीक्षा के दिन परीक्षार्थियों द्वारा जमा करवाने होंगे। प्रशिक्षण प्रमाण पत्र के अभाव में परीक्षार्थी प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो सकेंगे। संबंधित केंद्राध्यक्ष बिना परीक्षण प्रमाण पत्र के प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं करे, अन्यथा स्वयं जिम्मेदार होंगे। प्राचार्य द्वारा ऑनलाइन जारी प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की फोटो प्रति परीक्षार्थी अपने रिकॉर्ड के लिए सुरक्षित रखें। महाविद्यालय द्वारा जिन परीक्षार्थियों को ऑनलाइन प्रमाण पत्र जारी किए गए हैं, उनकी कक्षावार अथवा संकायवार सूची शुल्क सहित प्रशिक्षण समाप्ति के सात दिवस में परीक्षा नियंत्रक राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर को प्रेषित अथवा जमा करवानी है, ताकि उनको देय हिस्सा राशि दिए जाने की कार्यवाही की जा सके। परीक्षार्थियों द्वारा कुल जमा प्रशिक्षण शुल्क राशि में से निम्नानुसार विश्वविद्यालय हिस्सा राशि काटकर प्रशिक्षण शुल्क का 60 प्रतिशत संगठक महाविद्यालय एवं भूगोल विभाग राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर तथा 80 प्रतिशत राशि राजकीय एवं निजी महाविद्यालयों को विश्वविद्यालय द्वारा उनके खाते में जमा करवाया जाएगा। अतः बिंदु सेकंड के अनुसार प्रेषित सूची के साथ महाविद्यालयों के प्राचार्यों के खाते का बैंक विवरण, खाता धारक का नाम, खाता संख्या, बैंक का नाम, ब्रांच एवं I F S I F S C code प्रस्तुत करना होगा। परीक्षार्थियों की अधिकतम सीमा प्रत्येक महाविद्यालय में प्रति कक्षा, प्रति विषय, प्रति संकायवार अधिकतम 500 परीक्षार्थियों का ही पंजीकरण पंजीकरण होगा। इसके पश्चात उक्त कक्षा अथवा विषय में पंजीकरण नहीं होगा। प्रशिक्षण लेने वाले परीक्षार्थी केवल ऑनलाइन जारी प्रशिक्षण प्रमाण पत्र के आधार पर ही प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित नहीं होंगे, अपितु उनकी योग्यता संबंधी जांच विश्वविद्यालय स्तर पर करने के पश्चात ही प्रायोगिक परीक्षा हेतु योग्य हो सकेंगे। प्रायोगिक परीक्षा केंद्र की सूची प्रायोगिक परीक्षा प्रवेश पत्र पर यथा समय पृथक से सूचित की जाएगी। परीक्षार्थियों की कक्षा अथवा संकायवार सूची महाविद्यालय पोर्टल पर दिनांक सत्रह बारह दो हज़ार उन्नीस को अपलोड होगी। तो जो परीक्षार्थियों की जो कक्षा अथवा संकायवार जो सूची है वो महाविद्यालय पोर्टल पर दिनांक सत्रह बारह दो हज़ार उन्नीस को अपलोड हो जाएगी। प्रायोगिक प्रशिक्षण के संबंध में यदि कोई समस्या हो तो परीक्षार्थी महाविद्यालय हेल्प नंबर अट्ठारह zero zero one eight zero six four three three एवं seven seven two six nine five three five three one पर संपर्क कर सकते हैं। तो ये नंबर हैं जिन पर किसी भी समस्या है यदि प्रायोगिक परीक्षा से संबंधित तो इन पर कॉल कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप R B C with H S M channel को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि समय समय पर आपको सबसे पहले अपडेट इसके माध्यम से मिलती रहे। राजस्थान विश्वविद्यालय से संबंधित परीक्षा से संबंधित जितनी भी सूचनाएं होती हैं वो इस चैनल के माध्यम से प्रेषित की जाती है। अतः आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ, तब तक बने रहे R B C with H S M के साथ। जय हिंद, जय भारत।